आईपीएस यानी कि इंडियन पुलिस सर्विस। बहुत सारे स्टूडेंट IPS बनना चाहते हैं और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, तो आप सभी ने उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। तो सबसे पहले तो आप सभी को thank you. बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये डाउट है कि IPS banne ke liye kitne percentage marks होने चाहिए, कितने मार्क्स होने चाहिए, कितनी पढ़ाई करनी पड़ेगी, क्या करना पड़ेगा। हालांकि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, लेकिन बहुत सारे कमेंट आ रहे थे तो मैंने सोचा एक और वीडियो बना दूं। तो देखो गाइस, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं आईपीएस के लिए आपको कितनी पढ़ाई करनी पड़ेगी। कहने का मतलब है कि क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो देखो, अगर हम लोग क्वालिफिकेशन की बात कर ले तो बहुत सारे स्टूडेंट के जो मन में डाउट है कि बारह पास करने के बाद ही आईपीएस बन सकते, तो दोस्तों आप अपने मन से ये गलतफहमी दूर कर दो, क्योंकि ट्वेल्थ पास करने के बाद आप आईपीएस नहीं बन सकते। ट्वेल्थ के बाद आपको और आगे पढ़ाई करनी पड़ेगी। कहने का मतलब है कि आपको अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी पड़ेगी, आपको अपनी स्नातक कंप्लीट करनी पड़ेगी। अब बारी आती है ग्रेजुएशन की, तो आपके मन में एक सवाल होगा कि कौन सा सब्जेक्ट होना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट ले, कौन सा सब्जेक्ट अच्छा होता है, टेंथ के बाद कौन सा ले, ट्वेल्थ के बाद कौन सा ले। तो मैं आपको कहना चाहूँगा, देखो आईपीएस बनने के लिए ऐसा कोई पार्टिकुलर डिसाइड नहीं किया गया कि आपको कोई पार्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा। सभी सब्जेक्ट से पढ़े हुए स्टूडेंट आईपीएस बनते हैं, चाहे वो आर्ट्स से पढ़े हुए हो, चाहे वो कॉमर्स से पढ़े हुए, चाहे वो मैथ्स साइंस से पढ़े हुए या फिर बायो से पढ़े हुए हो। तो इससे इतना तो आपको समझ में आ गया होगा ना कि आप आर्ट्स से भी पढ़ के, कॉमर्स से भी पढ़ के, मैथ से भी पढ़ के और बायो से भी पढ़ के, कहने का मतलब है कि किसी भी सब्जेक्ट से पढ़ाई करके आप आईपीएस बन सकते हैं। तो ये चीज़ तो आपको अब क्लियर हो जानी चाहिए। दूसरी चीज़ है कि ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन में क्या करना चाहिए, तो सेम बात यहाँ पर भी है। इसमें भी आपको कोई भी कोर्स कर लो, ग्रेजुएशन में बहुत तरीके के कोर्स होते हैं। आपने सुना होगा BA, BCom, BSc, BTech, B pharma, BCA, BFA, बहुत तरीके के कोर्सेज होते हैं। तो आप कोई भी कोर्स कर सकते हो, वो डिपेंड करता है कि आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, आपने ट्वेल्थ में क्या लिया था, उस अकॉर्डिंग आप कोई भी कोर्स कर सकते हो। कहने का मतलब है सिंपली आप इतना समझ लो कि कोई भी सब्जेक्ट से पढ़ाई करके आप आईपीएस बनने का अपना सपना पूरा कर सकते हो। एक और बहुत बड़ा सवाल जो कि बहुत सारे स्टूडेंट के मन में डाउट होता है कि कितने परसेंटेज होने चाहिए, क्योंकि आपने भी सुना होगा कि बहुत सारे ऐसे कोर्सेज होते हैं जिसमें मिनिमम परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको आईपीएस बनना है तो दोस्तों आपको परसेंटेज को लेके ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके परसेंटेज कम आ गए हैं तो कोई बात नहीं, आप आईपीएस के लिए जो तैयारी करना उसमें आप अपना जी जान लगा देना। परसेंटेज कम आ गया, अब उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते, उसके बारे में सोच कर तो कुछ उसमें सुधार होने वाला है नहीं। इनफैक्ट जो अभी का टाइम है उसे हम सोच सोच के और बर्बाद कर रहे हैं, तो ये सब सोचना बंद कर दीजिए। देखो मैं आपको बता दूं कि आपके परसेंटेज कम हो, ज़्यादा हो, चालीस परसेंट हो, अस्सी परसेंट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। चालीस परसेंट वाला भी स्टूडेंट आईपीएस बन सकता है और अस्सी परसेंट वाला स्टूडेंट भी आईपीएस बन सकता है। बस शर्त यह है कि जो अच्छी तरीके से तैयारी करेगा, जो अच्छी तरीके से पढ़ाई करेगा, वो आईपीएस बनेगा। अब हम लोग जान लेते हैं कि आईपीएस बनने के लिए कौन सा एग्जाम देना पड़ता है। तो देखो, अगर आपको आईपीएस बनना है तो दोस्तों यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो सिविल सर्विसेज का एग्जाम कंडक्ट कराती है, इसको आपको अच्छी रैंक के साथ क्वालिफाई करना पड़ेगा, अच्छी रैंक इसमें लानी होगी, तभी दोस्तों आपका IPS बनने का सपना पूरा हो सकता है। ये एग्जाम साल में एक बार होता है। यूपीएससी सीएससी यानी कि यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम में बेसिकली तीन स्टेज होते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स होता है आपका, उसके बाद मेंस होता है, उसके बाद दोस्तों आपका Interview होता है। ये तीनों स्टेज जो स्टूडेंट क्लियर करेंगे उनका फाइनल मेरिट लिस्ट में जिनका नाम आएगा वही IPS बन पाएंगे। इसके सिलेबस के बारे में पूरे डिटेल में दूसरी वीडियो में बताया है, तो दोस्तों आप वो वीडियो देख लीजिएगा, आपको उसमें सब कुछ समझ में आ जाएगा। मैं यहाँ पे आपको ब्रीफ में समझा देता हूँ। देखो, सबसे पहले आपका प्रीलिम्स का एग्जाम होगा यानी कि प्रारंभिक परीक्षा। इसके दो से तीन महीने बाद आपकी मेंस होगी यानी कि मुख्य परीक्षा, और इसके बाद दोस्तों दो महीने बाद आपका Interview होगा। उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी उसमें जिस भी स्टूडेंट का नाम होगा उसके अकॉर्डिंग उनको पोस्ट मिलेगी। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई करनी पड़ेगी। यूपीएससी का जो एग्जाम है इंडिया का टफेस्ट एग्जाम है यानी कि सबसे कठिन एग्जाम। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सुन के ही निराश हो जाओ कि यार ये तो बहुत हार्ड होता है, मुझसे नहीं हो पाएगा। भाई हर साल स्टूडेंट क्वालिफाई करते तो आप भी तो कर सकते हो, आप भी तो उनके बीच से ही हो। हाँ, बस शर्त यह है कि आपको अच्छी तरीके से पढ़ाई करनी पड़ेगी, पूरी तरीके से सीरियस होकर आपको पढ़ाई करना पड़ेगा, तभी आपका IPS बनने का सपना पूरा होगा। तो I hope दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि IPS banne ke liye क्या करना पड़ता है, कौन सा एग्जाम देना पड़ता है, कौन सा कोर्स करना पड़ता है, कितने percent marks चाहिए। लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, और साथ में आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट करके बताइए। साथ में आप ये भी बताइए कि अभी आप किस क्लास में हैं और ये वीडियो देख रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करके चैनल जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।